Hello everyone, welcome back to my YouTube channel. I am Monica और आज हम करेंगे सामाजिक विज्ञान की WORKSHEET NUMBER 7 और आज का जो उपविषय है वो है itihaas की समझ भाग 2। पिछली वर्कशीट में हमने भाग 1 देखा था, तो आइए जल्दी से इस थोड़ी लंबी सी वर्कशीट को पढ़ते हैं साथ में और समझने की कोशिश करते हैं। और मैंने आपके इसके क्वेश्चन आंसर्स रेडी रखे हैं। चलिए, भारत की वर्तमान आर्थिक और सांस्कृतिक विरासत एक लंबी प्रक्रिया का परिणाम है। भारतीय itihaas की शुरुआत सिंधु घाटी सभ्यता के जन्म और आर्यों के आने से कर सकते हैं। आप सबने हड़प्पा सभ्यता के बारे में सुना होगा, सिंधु घाटी सभ्यता के बारे में सुना होगा। ये विश्व की सबसे पहली सभ्यताओं में से एक है। और आर्यों के आने से, आर्य लोग कौन थे जो ऐसा मानते हैं कि भारत के बाहर से आए थे, ठीक है, और वहाँ से बाहर से आए और फिर भारत में ही ये सेटल हो गए, ऐसा मानते हैं। और ऐसा कई बार लोग ये भी कहते हैं, ऐसे जो हिस्टोरियंस है वो ये भी कहते हैं कि आर्यों के आने के बाद से सिंधु घाटी सभ्यता जो है वो समाप्त हो गई थी। ऐसा मानते हैं कि आर्यों का जो है वो युद्ध हुआ सिंधु घाटी के जो लोग थे उनसे, और उसमें वो सब मारे गए और उनकी जो सभ्यता है वो समाप्त हो गई। इन दो चरणों को आमतौर पर हम पूर्व वैदिक और वैदिक युग के रूप में वर्णित किया जाता है। वेद आप समझते हैं, है ना, आपने चार वेदों का नाम सुना होगा, ऋग्वेद, यजुर्वेद, सामवेद, है ना, आपने इनका नाम सुना होगा, अथर्ववेद। तो ये जो वेदास हैं, ये किताबें थी हमारी, जो हैं हमारी, जो लिखी गई थी, और इसको हमने इन दो चरणों में बांट दिया है हमारे itihaas को, जैसे कि वैदिक काल से पहले और उस वैदिक युग, ठीक है। तो एस ईसा पूर्व चौथी सदी, जो आज से लगभग 2300 वर्ष पहले की बात कर रहे हैं हम, उसमें सम्राट अशोक के अधीन जब भारत था, जब उनके काल में भारत था, उसका एकीकरण देखा गया। एकीकरण का मतलब क्या होएगा बताइए आप, कि मतलब एक भारत। अब जैसे हम बोलते हैं कि पूरा इंडिया एक भारत, एक ही सिस्टम से चल रहा है, एक ही सेंट्रल गवर्नमेंट जो है वो पूरे भारत को चला रही है, जैसे, है ना, अलग-अलग राज्यों की जो गवर्नमेंट है वो तो है ही है। ऐसा पहली बार जो एकीकरण हुआ था भारत का, वो सम्राट अशोक के अधीन में हुआ था, ठीक है। और बौद्ध धर्म एशिया के कई हिस्सों में फैल गया, ये भी सम्राट अशोक के काल में ही हुआ था, क्योंकि आप सब जानते हैं कि अशोक ने बौद्ध धर्म को अपनाया और उसका बहुत प्रचार किया। उन्होंने प्रचार उसका इस प्रकार से किया कि लोगों में भी जो बौद्ध धर्म के जो कुछ सिद्धांत हैं, जो मान्यताएं हैं, जो शिक्षाएं हैं, वो लोगों तक पहुंचाने की कोशिश करी। कभी शिला स्तंभों पर उन्होंने ऐसे ऐसे मैसेजेस लिखवाए लोगों के लिए, है ना, जो वो सोचते थे कि लोगों को पता होने चाहिए। फिर भारत से बाहर भी उन्होंने श्रीलंका वगैरह में अपने बेटे और अपनी बेटी को भी भेजा और बाकी और भी बड़े सारे अफसरों को भेजा जिनको बोलते थे क्या, धम्म महामत्ताज, आपने सुना होगा शायद ये, ठीक है। तो ऐसे उन्होंने बौद्ध धर्म को बाहर, भारत के बाहर भी उसका जो प्रचार किया।
सम्राट अशोक के सर्वाधिक शिलालेख प्राप्त होते हैं, ठीक है। शिलालेख जैसे शिला जैसे दीवारों, पिलर्स, खंभों वगैरह पर लिखे गई जो चीज़ें होती हैं उसको हम शिलालेख बोलते हैं। हमारे देश का राजकीय प्रतीक जो है सारनाथ के अशोक के सिंह स्तंभ से लिया गया है। आपने देखा होगा ऐसे जो शेर बने रहते हैं, है ना, ऐसे ये जो सिंबल बना होता है यहाँ पे और नीचे अशोक चक्र होता है, देखा होगा आपने, है ना, तो वहीं से लिया गया है। जो हमारा राजकीय प्रतीक है वो सारनाथ में, सारनाथ यूपी में जगह है, वहाँ पे अशोक का जो एक सिंह स्तंभ है, इसको हम सिंह स्तंभ इसलिए बोलते हैं, शेर बने हुए इस पे, ठीक है, वहाँ से लिया गया है, जिसे आप अपने सिक्कों, बैंक के नोटों, सरकारी दस्तावेजों और आधिकारिक मोहरों पर देखा होगा आपने। पहली सदी में ईसाई धर्म सीरियाई व्यापारियों के साथ केरल पहुंच गया था। तो अब हम पहले बात कर रहे थे कि हिंदू धर्म की, जब हम वेदा की बात कर रहे थे, वैदिक युग की, फिर हमने बात करी कि कैसे सम्राट अशोक के अधीन में बौद्ध धर्म फैला और बौद्ध धर्म के साथ एक और धर्म आया था, आप जानते हैं जैन धर्म, है ना। और फिर अब हम बात कर रहे हैं कि कैसे पहली सदी में ईसाई धर्म पहली बारी भारत पहुंचा और कहाँ पहुंचा, केरल पहुंचा, ठीक है, व्यापारियों के साथ पहुंचा, याद रखना आपने ये, ठीक है। पहली सदी में स्थापित गुप्त वंश के साम्राज्य को भारत का उस समय का स्वर्णिम काल माना जाता है, गोल्डन एज, स्वर्ण, स्वर्ण मतलब गोल्ड है ना, गोल्डन एज बोलते हैं गुप्ता एज को, ठीक है। जब गुप्त, गुप्त वंश जब यहाँ पे रूल कर रहा था, राज्य कर रहा था, राज कर रहा था, तो उस काल को हम स्वर्णिम काल बोलते हैं। क्यों बोलते हैं? क्योंकि उस समय में बहुत जो है विकास हुआ, जैसे भारत का आर्किटेक्चर हमारा बहुत, हमारी जो शिल्पकलाएं हैं बहुत बढ़िया हो गई थी उस समय में, ठीक है, और जो हमारा एडमिनिस्ट्रेशन है, प्रशासन है, वो बहुत बढ़िया था उस समय में, तो इसलिए हम इसको अपना स्वर्णिम काल बोलते हैं, ठीक है, गुप्त वंश के समय में, ठीक है। आगे देखते हैं, आगे हम बात कर रहे हैं कि अठा आठवीं शताब्दी में इस्लाम पहली बार अरब व्यापारियों के साथ केरल में भारत आया। अब आपने देखा ईसाई धर्म भी जो है सबसे पहले केरल में ही आया और इस्लाम भी केरल से ही भारत में आया, और ग्यारहवीं शताब्दी तक भारत में एक राजनीतिक शक्ति के रूप में मजबूती से स्थापित हो गया था। तो पहले तो एक व्यापार करने के उद्देश्य से लोग आए भारत में, ठीक है, क्योंकि आपको पता है भारत में क्या मशहूर था, भारत के मसाले, है ना, आपने सुना है काली मिर्च, इलायची, छोटी इलायची, मोटी इलायची, दोनों तरह की, है ना, ये सारे जो मसाले थे, ठीक है, दालचीनी वगैरह, ये सब जो थे ये भारत में मिलते थे उस समय में, उपलब्ध होते थे। भारत की ऐसी जलवायु है तो यहाँ पे हम ऐसे जो ये स्पाइसेस हैं, जो ये मसाले हैं, इनको उगा सकते हैं, और स्पेशली दक्षिण भारत में वहाँ की जो पहाड़ियाँ हैं वहाँ पर ये उगते हैं। तो इन सब के लालच में या इन सब को खरीदने के लिए व्यापारी यहाँ पर आए, उसमें व्यापार करने, ठीक है। और साथ ही साथ क्या हो गया, बाद में जब ग्यारहवीं शताब्दी तक आते आते भारत में ये लोगों ने व्यापार से बढ़कर हम पे हुकूमत करनी चाहिए भारत पर, ठीक है ना, और फिर क्या बन गई है, एक राजनीतिक शक्ति बन गई है, ठीक है ना। जब हम शासन करने लग जाते हैं तो एक राजनीतिक शक्ति बन जाते हैं, है ना। तो पहले तो शासन नहीं कर रहे थे, पहले व्यापार, फिर धीरे धीरे उन्होंने क्या सोचा कि भाई हम आते जाते व्यापार करते हैं, वहीं पे रुक जाते हैं और वहीं पे रहकर शासन भी करते हैं, व्यापार भी करते हैं, ठीक है।
दिल्ली के चौहानों को हराकर दिल्ली सल्तनत की नींव रखी गई, ठीक है। आपने पृथ्वीराज चौहान का नाम ज़रूर सुना होगा, ठीक है। और तो चौहान जो वंश है जैसे उसको हराकर जो है दिल्ली सल्तनत की नींव रखी गई। आपने मोहम्मद घोरी का नाम सुना होगा, है ना। इसके लगभग 320 वर्ष बाद यहाँ मुगल साम्राज्य की स्थापना हुई, ठीक है। कितने वर्षों बाद? 320 वर्ष के बाद मुगल साम्राज्य की स्थापना हुई। उससे पहले कौन थे? उससे पहले दिल्ली के सुल्तानों ने यहाँ पर राज्य किया था। इस काल में भारत ने एक बार फिर से राजनीतिक एकता का बड़ा पैमाना हासिल किया। मुगल वंश में, मुगल साम्राज्य में जो है भारत एक बार फिर से राजनीतिक एकता का प्रतीक बन गया, मतलब पूरा जो है एकीकृत हो गया भारत, मुगल साम्राज्य के अधीन हो गया। और स्पेशली एक राजा के अधीन सबसे बड़ा था उस समय में हमारा, हमारा नहीं मतलब जो हमारा भारत का मुगल साम्राज्य था उस समय में सबसे बड़ा किसके अधीन में था? मोहम्मद बिन तुगलक के। आपको याद रखना होगा ये, ठीक है। इस काल में भारत में राष्ट्रकूट, प्रतिहार, पाल, ये सारे राज्यों के, सब राज्यों के नाम हैं, ठीक है। सैन, चालुक्य, सातवाहन, परमार, अहोम, चोल, पांड्य, विजयनगर साम्राज्य भी फले फूले। तो हम इसकी अभी थोड़ा सा एक मैप देखेंगे ना, वहाँ पे मैं आपको थोड़े बहुत ये सारे राज्य दिखाऊंगी, ठीक है। तो हम इस में क्या बता रहे हैं, पूरा अपना itihaas बता रहे हैं भारत का, कैसे कैसे शुरू हुआ, एक एक लाइन में पूरा itihaas की समरी बता रहे हैं आपको, ठीक है, बिल्कुल सार में बता रहे हैं, क्योंकि इतना बड़ा itihaas पूरी एक WORKSHEET में नहीं आ सकता, ठीक है। तो ये कुछ साम्राज्यों के नाम हैं। हाँ, इस काल की अनेक महत्वपूर्ण इमारतें अपने समय की कहानी स्वयं बताती हैं। तो इस काल में बहुत सुंदर सुंदर और बेहतरीन इमारतें बनाई गई और ये राजाओं ने बनवाई, ठीक है। और इन हर एक साम्राज्य में जैसे कोई ना कोई ऐसा राजा होता था जो कि इमारतें बनाने का बहुत ही शौक़ रखते थे, ठीक है। राजा अगर इमारतें बनाते थे ना, किले, ठीक है, या फिर आ, हिंदू राजा होते थे मंदिर बनवाते थे, ठीक है। और जैसे शाहजहाँ के बारे में आपने कितना सुना हुआ है, है ना, उन्होंने लाल किला बनवाया, जामा मस्जिद बनवाया है, ताजमहल बनवाया, आपने इतना सुना हुआ है, है ना। कुतुबुद्दीन ऐबक ने कुतुब मीनार बनवाया, अकबर ने भी। तो आप सुनते हैं कि राजा जो है वो इतनी इमारतें बनाते हैं, क्या होता है इससे उनकी ताकत, उनकी शक्ति का एहसास दिलाती है इमारतें, ठीक है ना। बहुत पैसा लगता है और जितनी विशाल इमारत, मतलब कि राजा अपना उतना ज़्यादा अपनी ताकत को दर्शाना चाहता है, ठीक है ना। फिर कुतुब मीनार, लाल किला, ताजमहल, कंदरिया महादेव मंदिर, तंजावुर का राजा राजेश्वर मंदिर, दिलवाड़ा के जैन मंदिर, चित्तौड़ का विजय स्तंभ इसके उदाहरण हैं। तो ये कुछ उदाहरण दिए गए हैं आपको उस समय में जो इमारतें बनी, ठीक है। गुरु नानक देव जी ने सिख धर्म शुरू किया। कबीर, मीरा, चैतन्य देव, सूरदास जैसे भक्ति धारा के महत्वपूर्ण संतों ने समाज को नई दिशा दी। आपने भक्ति सूफी संतों के बारे में ज़रूर सुना होगा, है ना, आप छोटी पिछली कक्षाओं में पढ़ चुके हैं इसके बारे में, ठीक है। और गुरु नानक देव जी ने सिख धर्म की शुरुआत करी, वो भी एक भक्ति संत थे, है ना। कबीर के दोहे कितने प्रचलित हैं, कितने फेमस हैं। मीरा के जो भजन है वो कितने फेमस हैं। चैतन्य देव ने कीर्तन शुरू किया था, आप जानते हैं, है ना। तो इन सबने भक्ति धारा की शुरुआत करी, मतलब कि हिंदू धर्म में होते हुए या उससे अलग बाहर निकल कर इन्होंने भक्ति का प्रचार करा, ठीक है। उन्होंने बोला कि बस भक्ति करो भगवान की, ईश्वर एक है, ईश्वर की भक्ति करो, उनसे जुड़ो, सीधा जुड़ो, ठीक है। और कितने कितने माध्यमों से जुड़ो उन्होंने ये बताया, ठीक है। तो इस, ये इस समय की बात हुई। आगे देखें, इसमें कुछ चित्र दिए गए हैं आपकी वर्कशीट में। पहले चित्र में चैतन्य देव दिखाए गए हैं कीर्तन करते हुए, एंजॉय कर रहे हैं वो, देखो कैसे डांस कर रहे हैं, झूम रहे हैं सब मस्ती में, ठीक है, भक्ति में लीन है वो। दूसरे में हम यहाँ पे देखते हैं रहट। रहट क्या होता है, ये आपने देखा होगा, मटके लगे रहते हैं पहिए पर और वो नीचे से कुआँ जो होता है उससे पानी उठाता रहता है और ऐसे पानी उसमें गिरता उठता है उठता उठता है। देखे हुए आपने, बड़े सारे मटके लगे होते हैं, आपने देखा ज़रूर होगा। तो ये पानी इरिगेशन देने के काम आता है, ठीक है, बड़े बड़े उसमें खेतों में। फिर इबादत खाने में अन्य धर्मों के विद्वानों के साथ अकबर बैठे हैं। इबादत खाना क्या था, जैसे अकबर ने एक धर्म तो नहीं बोलूँगी इसको मैं, अकबर ने एक शांति नीति शुरू की थी, ठीक है, जिसको सुलह कुल बोलते थे कि पूरे कुल में सुलह हो, पीस हो, शांति हो। और उसके लिए क्या करते थे अकबर बैठ के ना, ये अकबर हैं, बैठ के ना इन सारे जैसे अलग अलग धर्म के जो बड़े बड़े लोग थे, विद्वान थे, उनके साथ बैठ के ना डिस्कशन करते थे, वार्तालाप करते थे, चर्चाएं करते थे, ठीक है, उनके बारे में जानना उनको बहुत अच्छा लगता था, ऐसा कहते हैं, ठीक है। तो अन्य धर्मों के विद्वानों के साथ यहाँ पे अकबर बैठे दिखाई देते हैं, ठीक है। कृषि में रहट, नहरों और तालाबों, लोहे के हल, चरखे से बहुत विकास हुआ। तो ये रहट जो है वो कृषि में बहुत काम आया। यह काल कृषि उत्पादों, हस्तकला, मूर्तिकला, व्यापार और स्थापत्य कला के क्षेत्र में भारत का स्वर्णिम काल रहा है। भारत के गर्म मसालों के साथ सूती और रेशमी कपड़े पूरी दुनिया से व्यापारियों को आकर्षित करते रहे हैं, ठीक है। तो भारत में लोग क्यों आते थे? मसालों के लिए, कपड़ों के लिए, सूती और रेशम, ठीक है। अब जल्दी से इनके प्रश्न उत्तर देख लेते हैं, इनके उत्तर मैंने आपके लिए लिख कर रखे हैं, ठीक है। आपको वीडियो कैसी लगी मुझे ज़रूर बताना और नीचे कमेंट ज़रूर करना अपने नाम के साथ, और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो ज़रूर कर लेना, ओके। चलो क्वेश्चन आंसर्स करते हैं। पहला प्रश्न देखते हैं जल्दी से। भारत की धार्मिक विरासत की संपन्नता को पहचान कर लिखिए। अब इसमें हमें बताना है कि भारत में जो इतने सारे धर्म हैं, अभी आपने इसके बारे में पढ़ा अपनी वर्कशीट में, तो उन सब के मैंने छोटे छोटे पॉइंट्स बना दिए हैं। फर्स्ट पॉइंट, भारतीय itihaas की शुरुआत सिंधु घाटी सभ्यता से और आर्यों के आगमन से होती है और इसको पूर्व वैदिक और वैदिक युग में बांटा गया है, ठीक है। और वैदिक और वैदिक युग में हम हिंदू धर्म की बात करते हैं। दूसरा पॉइंट, ईसा पूर्व छठी सदी में बौद्ध धर्म और जैन धर्म, ठीक है, मतलब कि छठी सदी में कौन से दो धर्म और आ गए थे भारत में? बौद्ध धर्म और जैन धर्म। तो और बौद्ध धर्म और जैन धर्म जो है वो भारत में ही उनकी शुरुआत हुई थी। आप सब जानते हैं, गौतम बुद्ध का नाम सुना है आप सबने और महावीरा का नाम सुना है, ठीक है। राजा अशोक के साल में, काल में साल लिखा है काल, काल में बौद्ध धर्म जो है भारत के बाहर दूसरे देशों में भी फैला। ये सब आप जानते हैं, जो अशोक सम्राट थे वो बौद्ध धर्म के कितने बड़े प्रचारक थे और उनको मानते भी थे। आगे चलते हैं, थोड़े काफ़ी पॉइंट्स लिख दिए मैंने इसके आपके लिए, सारे कवर हो जाते हैं। पहली सदी में सीरियाई व्यापारियों के साथ ईसाई धर्म का आगमन हुआ। तो अभी तक हमने देखा हिंदू धर्म देखा, हमने अभी तक जैन और बौद्ध धर्म देखा, अब आ गए हम ईसाई धर्म पे। फिर आठवीं शताब्दी में इस्लाम पहली बार अरब व्यापारियों के साथ भारत आया, तो अब इस्लाम भी आ रहा है यहाँ पे। फिर पंद्रहवीं और सोलहवीं शताब्दी में भक्ति और सूफी संतों के विचारों ने लोगों को प्रभावित किया। और छठा में हमने इसी, इसी पॉइंट का एक और सब पॉइंट हो जाता है ये, जिसको मैंने वैसे नेक्स्ट पॉइंट बना दिया है क्योंकि वो एक नए धर्म की शुरुआत हो जाती है। गुरु नानक देव जी ने सिख धर्म की शुरुआत करी, ठीक है, वो भी भक्ति संतों में से एक थे, आपको ये याद होना चाहिए। और लास्ट में मैंने इसका एक एंड जो पॉइंट दिया है वो ये कि इससे पता चलता है, इन सब पॉइंट से पता चलता है कि भारत की जो धार्मिक विरासत थी वो विविध है और अनूठी है, अलग है बिल्कुल, ठीक है ना, क्योंकि यहाँ पे इतने सारे धर्म के लोग हैं और इतने सारे धर्म यहाँ पर हैं, कईयों की तो शुरुआत यहाँ हुई और कई बाहर से आए, दूसरे देश से आए, और सब के सब भारत में समा गए, सब के सब आज भी भारत में मौजूद हैं। इसलिए हमारी जो धार्मिक विरासत है बहुत विविध है और बहुत ही अनूठी है, ठीक है। नेक्स्ट पॉइंट, ईसाई और इस्लाम धर्म सबसे पहले केरल में आने के क्या कारण हो सकते हैं? तो आपको सोच के खुद बताना है कि क्यों ईसाई और इस्लाम धर्म जो है वो सबसे पहले केरल, मतलब कि दक्षिण भारत में आए। आपको केरल पता है यहाँ पे दक्षिण भारत में है ना, तो सबसे पहले यहाँ पे क्यों लोग आए, व्यापारी क्यों आए? दक्षिण भारत दुनिया भर में अपने मसालों को लेकर काफ़ी प्रचलित था, ठीक है, सब जानते थे, इसलिए मध्य एशिया और यूरोप से व्यापारी सबसे पहले दक्षिण भारत आए, ठीक है, और उनके साथ, ये लिख दिया मैंने ऐसे, उनके साथ उनके साथ ईसाई और इस्लाम धर्म के प्रचारक केरल तट पर पहुंचे। ये आप उनके कर लेना इसको, ठीक है बेटा। दक्षिण तो, तो सबसे पहले तो व्यापारी यहाँ पे आए ना, और व्यापारियों के साथ साथ ही फिर धर्म के प्रचारक भी आ गए यहाँ पे। तो वो सबसे पहले आए केरल के तट पे, दक्षिण भारत आए वो, क्योंकि उन्होंने मसालों के बारे में सुना तो बहुत प्रचलित हो चुके थे वो। और एक और कारण हो सकता है जो मैंने लिखा है, वो आप देखिए, समझिए, हो सकता है क्या ये। एक और कारण जो हो सकता है वह ये कि यूरोपीय व्यापारी जो समुद्र के मार्ग से आए थे वे अफ्रीका से होते हुए सबसे पहले दक्षिण भारत के तट पर ही पहुंचे। तो आपको सबको पता है ना, ये अफ्रीका से होते हुए आए, पहुंचे भारत, तो यूरोपीय व्यापारी समुद्र के मार्ग से आए, तो सबसे नज़दीक उनको लगा अफ्रीका ही, केरल तट है, तो वहाँ पहुँच गए, ठीक है। और दक्षिण भारत के मसाले तो थे ही फेमस, ठीक है। तो इसके दो पॉइंट्स आप लिख सकते हैं। नेक्स्ट देखते हैं, भारत की कुछ ऐतिहासिक इमारतों की सूची उनके स्थान और उनकी विशेषताओं के साथ बनाइए। तो यहाँ पे मैंने टेबल ही बना दिया आपके लिए, ऐतिहासिक इमारत टेबल आप भी बना लेना, ऐसे ही बना लेना। ऐतिहासिक इमारत लिखना, फिर लिखना निर्माता कौन थे, उसको बनाया किसने और कुछ विशेषताएं। तो यहाँ पे मैंने तीन चार के बारे में बताया है, आगे जल्दी से पढ़ लेते हैं इनके बारे में। कुतुब मीनार, इसके जो निर्माता थे वो थे कुतुबुद्दीन ऐबक ने शुरुआत की और फिर इल्तुतमिश ने इसको पूरा करवाया।
फिर ये कहाँ पे है? ये दिल्ली में स्थित है। इसकी ऊंचाई लगभग 72.5 मीटर है और इसमें 379 सीढ़ियाँ हैं। फिर है सांची स्तूप, ये सम्राट अशोक ने बनवाया था। ये मध्य प्रदेश में स्थित है और ये बौद्ध धर्म का एक प्रतीक है। फिर आते हैं हम ताजमहल, जिसके बारे में आप सब जानते ही होंगे। ताजमहल को किसने बनवाया था? शाहजहां ने बनवाया था। ये पूरा सफ़ेद संगमरमर का बना हुआ है और ये आगरा में स्थित है। आखिरी में जो मैंने लिखा है एक इमारत, वो है राजा राजेश्वरम मंदिर। इसको राजा राजा चोला ने, राजा राज चोला ने बनवाया था और ये तंजोर तमिलनाडु में स्थित है। ठीक है, यह भगवान शिव को समर्पित है। यह भगवान शिव शिव को समर्पित है। ठीक है, तो ये चार इमारतों के नाम आप लिख सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है आपका प्रश्न चार, भारत विदेशी व्यापारियों को सदैव आकर्षित करता है, इसके कारण बताने हैं आपको कि भारत क्यों विदेशी व्यापारियों को अपनी तरफ खींचता है, आकर्षित करना खींचता है कि बार बार लोग यहाँ पे आ रहे थे व्यापारी। तो भारत विदेशी व्यापारियों को सदैव आकर्षित इसलिए करता है क्योंकि पॉइंट्स में लिखेंगे। नंबर वन, भारत को शुरू से सोने की चिड़िया के नाम से जाना जाता है। ये संसाधनों में धनी रहा है, तो लोगों को पता था कि यहाँ पे बहुत कुछ मिलने वाला है। ठीक है, दक्षिण भारत मसालों के लिए प्रसिद्ध रहा है, अभी हमने ऊपर बात करी, और भारत का सूती कपड़ा विश्व भर में मशहूर रहा है। ठीक है, तो इन सब कारणों की वजह से जो विदेशी व्यापारी हैं वो भारत की तरफ खींचे चले आए। लास्ट आता है आपका एक मानचित्र का क्वेश्चन है वो, भारत के मानचित्र में विभिन्न साम्राज्यों और शासकों के क्षेत्र को दर्शाना है। ठीक है, साम्राज्यों, स्पेलिंग थोड़ी वो हो जाती है टाइपिंग में ना, कभी कभी पता नहीं चलता है। साम्राज्यों और शासकों के क्षेत्र दर्शाने हैं आपने, तो मैंने एक ये मैप इधर पेस्ट करा है आपके लिए। ठीक है, इसमें आपको क्या दिखाना है, ये जो मैप है ये किसी एक काल के बारे में बता रहा है, ये सातवीं से बारहवीं शताब्दी का मैप है, जैसे उसके प्रमुख राज्य बता रहा है। ठीक है, सारे साम्राज्य और उनके तो हम एक ही मैप में नहीं दिखा सकते हैं, लेकिन आप अगर अलग से देखना चाहते हैं कोई भी ncert बुक से तो आप बना लीजिए। लेकिन ये जो मैंने बताया है ये सातवीं और बारहवीं शताब्दियों के बीच जो प्रमुख राज्य थे वो है मानचित्र पर। ठीक है, तो आप जैसे यहाँ पे देखिए, यहाँ बंगाल में पाल राज्य हैं, पाल जो थे पाल राजा थे। ठीक है, फिर यहाँ पे आ जाते हैं हम गुज्जर प्रतिहार थे यहाँ पे उत्तर में, देख रहे हैं आप, यहाँ पे चौहान थे, चौहान भी बोलते हैं जिसको जैसे। फिर हम इधर आ जाते हैं और नीचे आइए आप, ये देखिए राष्ट्रकूट थे यहाँ पे, बिल्कुल दक्कन में दिख रहा है आपको राष्ट्रकूट। ये जो मैं टिक कर रही हूँ ना, आप ये ये मार्क कर लेना, सिर्फ सारे मार्क करने की ज़रूरत नहीं है आपको। ठीक है, और फिर थोड़ी और नीचे चलते हैं हम, यहाँ पे चोल थे, ठीक है, चोला राज्य। फिर उसी के नीचे देखिए आप पांडे, ठीक है, पांड्य राज्य। फिर उसके नीचे यहाँ पे चेर, साथ में चेर। ठीक है, तो ये कुछ छोटे छोटे जो मतलब मैंने जो टिक कर दिए हैं, आप उनको अपने मैप पर दर्शा लेना। एक मैप लेना, उसको ए फोर साइज शीट पर आप लगा लेना, बेशक ये आपकी एक पोर्टफोलियो एक्टिविटी हो जाती है ये भी, इसको आप अपनी पोर्टफोलियो एक्टिविटी के रूप में बना लेना, ठीक है। तो ये हो गए सारे आपकी आज की जो WORKSHEET थी कंप्लीट हो गई है। थोड़ी सी लेंदी WORKSHEET थी, बहुत कुछ इसमें था, बहुत कुछ का बिल्कुल सार उसमें दिया गया था। आई होप आपको समझ में आई होगी, समझ में आई है तो ज़रूर वीडियो को लाइक और शेयर करना बेटा, और अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो वो भी कर देना। और मिलती हूँ नेक्स्ट WORKSHEET के साथ। See you, bye bye.